हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम जो आपका चैप्टर है उसकी जो बाकी रीडिंग बची हुई है उसे कंप्लीट करेंगे। मैंने इसमें कुछ क्वेश्चंस आपको छुड़वाए थे। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका tick the meal which is balanced diet. आपका वो भोजन बताना है जो इनमें से क्या है बैलेंस्ड डाइट में आता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, फर्स्ट वाला जो है आपका बाउल ऑफ फ्रूट्स, क्योंकि इसमें सब विटामिन और मिनरल्स होते हैं फ्रूट्स में। तो मिल्क जो होता है ये बैलेंस डाइट में आता है, इसमें सब कंप्लीट सभी न्यूट्रिएंट्स होते हैं। एग्स होते हैं, इसमें प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है, इसलिए हम इसमें बैलेंस डाइट में क्या राइट कर लेंगे, इसका एक ऑप्शन जो है इस पर टिक करेंगे। और दूसरा जो है हमारा क्या है, rice, egg, nuts and vegetables, इनमें भी क्या है हमारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो हम क्या करेंगे इसका, इसमें सिर्फ मिल्क नहीं होता क्योंकि मिल्क जो होता है एक बैलेंस डाइट में आता है, तो इसे हम टिक नहीं करेंगे। पल्सेस, मिल्क एंड कर्ड, सिर्फ दालें और दूध ही क्या है आपका टोटल न्यूट्रिएंट्स नहीं होंगे, तो इसलिए इसमें हम ये भी टिक नहीं करेंगे। नेक्स्ट है हमारा, मैंने आपसे एक क्वेश्चन और बताया था कि we get food from plant and animal, यानी कि हमें जो भोजन होता है वो प्लांट और एनिमल से मिलता है, पौधों और जानवरों से मिलता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, ट्रू राइट करेंगे। हाँ मिलता है, ये तो बात सही है, तो इसमें क्या आ जाएगा आपका, ट्रू आ जाएगा, टी। और नेक्स्ट है जो हमारा, उसमें क्या आएगा आपका, काउ गिव अस हनी, गाय जो होती है वो हमें क्या देती है, शहद देती है, नो। तो इसमें क्या आएगा आपका, फॉल्स आएगा। गाय क्या देती है, दूध देती है। थर्ड है we obtain eggs from hen, हमें अंडे जो होते हैं वो हैन से मिलते हैं, यस, इसमें क्या आ जाएगा आपका, ट्रू आ जाएगा। ये नेक्स्ट हम चलते हैं, क्या है ये फूड हैबिट्स, इसके बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। क्या है फूड हैबिट्स में, एज यू ऑलरेडी नो, तुम्हें पहले से ही जानकारी है इस चीज़ के लिए कि India is a vast country with different culture and climate in its various state, यानी कि भारत जो है एक ऐसी कंट्री है जिसमें अलग-अलग कल्चर और क्लाइमेट्स होती हैं अलग-अलग ही स्टेट में, यानी कि जैसे किसी स्टेट में जो होता है अधिक बारिश होती है, किसी में अधिक गर्मी, किसी में मौसम भी मतलब चेंज होता है, वहाँ की कल्चर भी चेंज होती हैं, तो इसलिए सभी स्टेट्स में क्या होता है अलग-अलग क्लाइमेट एंड कल्चर्स होते हैं। Thus the availability of different food item and food habit of people also differ from one state to another, यानी क्या आपने देखा भी होगा कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में यदि जाते हैं तो हमें भोजन की जो आइटम्स होते हैं, खाने की जो आदतें होती हैं, आपकी खाने में क्या खाते हैं, वो सब लोगों की अलग-अलग होती हैं। इधर स्टेट में जैसे तुम जाओ राजस्थान में जो है वो अलग होगी, यूपी में अलग होगी, हरियाणा में अलग होगी, तो इसलिए क्या है, सबकी फ़ूड हैबिट्स भी अलग अलग होती हैं। अभी आपको नीचे दिया गया है एक table food habits of people, इसमें रीज़न दिया हुआ है और फूड। नॉर्थन स्टेट जो होती है, जैसे पंजाब है, राजस्थान है, तो इसमें अधिक मात्रा में क्या खाया जाता है, वीट, ज्वार, बाजरा। राजस्थान में तो वीट, ज्वार और बाजरा अधिक मात्रा में खाया जाता है। पंजाब में क्या है, वीट यानी गेहूँ। ईस्टर्न एंड साउथर्न स्टेट जितनी भी होती हैं वो क्या है आपकी, उसमें ज़्यादा क्या खाया जाता है, राइस अधिक खाते हैं। जो कोस्टल एरियाज होते हैं उनमें फिश खाते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं, people who do not eat meat are called vegetarian. यानी कि वो लोग जो मीट नहीं खाते उन्हें क्या बोलते हैं, वेजिटेरियन बोलते हैं। They eat only plant product, वो सिर्फ प्लांट से बने जो प्रोडक्ट होते हैं वो ही खाते हैं। पीपल हु ईट मीट, वो लोग जो क्या खाते हैं, मीट खाते हैं, कॉल्ड नॉन वेजिटेरियन, यानी कि उन्हें हम क्या कहते हैं, मांसाहारी कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा eating habits in a family, यानी कि एक परिवार में ईटिंग हैबिट्स जो होती हैं, खाने की जो चीज़ें होती हैं सबकी अलग अलग आदतें होती हैं, कोई किसी को कुछ पसंद होता है तो किसी को कुछ। नेक्स्ट अब हम चलते हैं इसमें कि everyone does not eat the same type of food in a family. क्या कि परिवार में प्रत्येक जो व्यक्ति होते हैं उनकी सेम फूड नहीं होता, मतलब वो सेम एक जैसा खाना नहीं खाते। Depending upon the age and physical work, वो डिपेंड करता है किस पर, उनकी एज यानी कि उम्र पर और उनके फिजिकल वर्क पर, वो क्या काम करते हैं। The type and amount of food vary, यानी कि उनका जो खाने की जो अमाउंट होता है वो उन्हीं के उसी के अकॉर्डिंग होता है। Let us understand, आइए मतलब इसमें समझते हैं it by an example of Jiya's family. Jiya की फैमिली के एग्जाम्पल दिया हुआ है इसमें, उससे हम इस चैप्टर की जो फूड हैबिट्स हैं उसके बारे में हम यहाँ पर समझेंगे। ग्रैंड पेरेंट्स जो होते हैं, जो दादा दादी नाना नानी जो होते हैं, food with little oil and spices, यानी कि जो उनका जो भोजन होता है वो कम ऑयली और कम ही मसालों वाला होता है। It is easy to chew, जो चबाने में भी आसानी हो जिसे, एंड डाइजेस्ट और पचा जल्दी मतलब जिसका पाचन हो जाए। फादर एंड अंकल्स, जितने भी आपके चाचा और बाबा वो हैं, ताऊजी वगैरह हैं, उनके लिए क्या खाना बनता है। Food include a lot of green vegetable, वो भोजन जिसमें अधिक से अधिक हरी पत्ती वाली सब्जियां हों। And all kind of food types, वो मतलब कि भोजन के वो सभी प्रकार फॉर मेंटेनिंग गुड हेल्थ, जो स्वास्थ्य के लिए अच्छे हों वो सब बनाए जाते हैं। मदर एंड आंट्स जो होती हैं, चाची मम्मी वगैरह जो होती हैं, उनके लिए क्या होता है, food consist of item rich in carbohydrate, मतलब उनके लिए कौन सा भोजन जिसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा अधिक हो वो, एंड प्रोटीन और प्रोटीन की। इट गिव देन एनर्जी, क्या वो उन्हें क्या देता है, एनर्जी देता है। टू वर्क हार्ड, कठिन जो वर्क है उसको करने के लिए। As they are always active, जिससे वे क्या रहती हैं, हमेशा एक्टिव रहती हैं। They took food they cook food वो भोजन बनाती हैं सर्व परोसती हैं it all member सभी सदस्यों को and then eat their food at last और तब क्या करती हैं लास्ट में अपना भोजन करती हैं। जिया जो है, जिया के लिए के लिए क्या भोजन है? She like to eat junk food उसे जो है वह पसंद करती है। कैसे जंक फ़ूड पसंद करती है? But it is not good for health लेकिन वो उसके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। She should eat home made food वह होम मेड फ़ूड खाती है इंक्लूडिंग जिसमें क्या क्या होता है? Chapati rice vegetables fruits and pulses वो किसके लिए? For her proper growth and development उसकी प्रॉपर ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए क्या क्या चपाती है, चावल है, सब्ज़ियाँ हैं, फल हैं पल्सेस हैं, दालें हैं, ये सब क्या है? उसकी अच्छी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है। नेक्स्ट है जियाज यंगर ब्रदर जो जिया का जो छोटा भाई है he is two year old उसकी जो उम्र है वो दो साल है। When he was born जब वह पैदा हुआ था he used to drink only milk वह सिर्फ़ क्या पीता था? दूध पीता था। Milk is a complete food milk जो है एक संपूर्ण आहार है। When he was about six month जब वह कितने, कितनी एज का हो गया? सिक्स मही मतलब कि सिक्स मंथ का हो चुका तो एंड स्टार्टेड डेवलपिंग टीथ उसके जो है टीथ भी डेवलप मतलब आने लगे तो Jiya's mother gave him mashed food यानी कि उसकी जो जिया की जो मदर है उसे मैस्ड फ़ूड फ़ूड देने लगी, जैसे कि बनाना है, दाल है, ये सब मैस्ड फ़ूड यानी कि उसे थोड़ा मसल के खाने को उसे खिलाने लगी। Now he can eat small amount of food less spicy और अब वह मतलब थोड़ा खाना खाता है जिसमें कम मिर्च होती है। ही ड्रिंक मिल्क वह दूध पीता है at least three four time a day मतलब कि दिन में तीन चार बार दूध पीता है। नेक्स्ट है हमारा, अब जो फिल इन द ब्लैंक्स दिए हुए हैं क्वेश्चन हैं ये आपके, इसमें आपको क्या करना है फिल करना है। A small baby drink only जो छोटा बच्चा जो होता है वो क्या पीता है? क्या पीता है? मिल्क इसमें क्या आ जाएगा? फ़र्स्ट में आपका मिल्क सेकंड है food is not good for health junk food जो होते हैं, वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते। तो इसमें हम क्या लिखेंगे? Junk food is not good for health third है people who eat meat are called क्या कहेंगे उसे हम? नॉन वेजिटेरियन क्या बोलेंगे? नॉन वेजिटेरियन फोर्थ है old people like your grandmother should eat food with little oil and spices यानी कि जो आपकी ग्रैंड मदर हैं, वो क्या करती हैं, कैसा खाना खाती हैं, जिसमें कम मात्रा में तेल और मसाले हों।
नेक्स्ट है हमारा मेथड्स ऑफ कुकिंग, यानी कि भोजन बनाने के कुछ मेथड्स होते हैं, उनके बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। Different kind of food are eaten by us, यानी कि भोजन के जो अलग अलग प्रकार हैं जो हमारे द्वारा खाए जाते हैं। Some of them are eaten raw, कुछ हम क्या करते हैं कच्चा भी खाते हैं, जैसे कि क्या है लाइक बनाना है, एप्पल है, वेजिटेबल कुछ सब्जियाँ भी होती हैं, कुकुम्बर है, रेडिश है जैसे खीरा है और मूली वगैरह जो हैं, ये सब क्या खाई जाती हैं, कच्ची खाई जाती हैं। While some are eaten cooked cooked यानी कि कुछ जो हैं वो क्या है पकाकर खाए जाते हैं। Cooking make our food tasty, cooking से क्या होता है हमारा जो भोजन होता है वो टेस्टी बनता है। Soft and easy to digest, soft होता है मुलायम यानी कि ईजी टू डाइजेस्ट और पचाने में भी जिसे आसानी होती है। It also make food safe to eat, और ये भोजन जो होता है हमारी हमारे लिए मतलब सुरक्षित होता है। हीट किल्स हार्मफुल जर्म्स, जो गर्म जो होती है मतलब जिससे हम गर्म करते हैं भोजन को, तो उससे क्या होता है जो खतरनाक जो जर्म्स होते हैं, जीवाणु होते हैं, वो मर जाते हैं। That can causes that can causes disease, जिससे कि मतलब कोई बीमारी ना हो। There are different method of cooking food, इस मतलब कि यहाँ पर आपको कुछ कुकिंग के मेथड्स दिए हुए हैं अलग अलग, आप उन पर उन्हें पढ़ेंगे। क्या है फर्स्ट जो है हमारा बॉइलिंग। बॉइलिंग क्या होता है, उबालना। Cooking food in sufficient water is called boiling, यानी कि भोजन को एक सही मात्रा में जो पानी लेकर उसमें उबालते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, बॉइलिंग कहते हैं। जैसे कैसे एग, पोटैटोज़ हैं, वेजिटेबल्स हैं, राइस है, पल्सेस है, आर बॉइल्ड. आपने देखा भी होगा अपने घर में कुछ चीज़ें तो पोटैटो जो पोटैटोज़ होते हैं, सब्जियां कुछ होती हैं, चावल होते हैं, दालें होती हैं, उन्हें क्या करते हैं पहले उबालते हैं। स्टीमिंग क्या होता है, भाप के द्वारा मतलब किसी भी भोजन को तैयार करना। स्टीमिंग मीन्स होता है कुकिंग फूड इन स्टीम, यानी कि भोजन का भाप के द्वारा ही बनाना, पकाना, यानी कि it help to preserve most of the nutrient present in food item. इससे क्या ये हमारी सहायता करता है, कुछ जो फूड आइटम्स जो होते हैं हमारे उनमें क्या होती है, न्यूट्राइंट्स होते हैं, और अधिक अगर हम उबालते हैं तो वो क्या हो जाते हैं हमारे उस पानी में ही निकल जाते हैं, और यदि आप स्टीम करके उनको पकाएंगे तो वो जो न्यूट्राइंट्स होते हैं उन्हीं में रहते हैं। Vegetables like spinach and peas, जैसे कि आपके क्या है वो पालक है और मटर है, and this is like idli and dhokla are cooked by steaming, और इडली ढोकला आदि बनाते हैं वो सब किस पे बनता है, स्टीमिंग के भाप के द्वारा ही बनाए जाते हैं। फ्राइंग क्या होता है, किसी भी भोजन को तेल या घी में मतलब क्या करते हैं अंदर कढ़ाई वगैरह में डालकर उसे क्या करते हैं, फ्राई करते हैं। जैसे कि it is the process of cooking food in hot oil और घी, यानी क्या गर्म तेल और घी में किसी भी भोजन को पकाना का जो प्रोसेस होता है वो फ्राइंग बोला जाता है। पूरी होती हैं आपकी, समोसे हैं, जलेबी हैं, ये सब क्या हैं आपके फ्राइड फूड हैं, यानी कि तले हुए जो खाना होता है उनमें आते हैं। बेकिंग क्या होता है? बेकिंग मीन्स होता है cooking food in an oven. जो ओवन में जो आपके फूड्स तैयार किए जाते हैं वो क्या होते हैं, उसे हम बेकिंग बोलते हैं। जैसे केक है, बंस हैं, ब्रेड है, बिस्किट है, ये सब क्या है हमारे बेक्ड फूड हैं। रोस्टिंग क्या होता है? It is done over an open fire, जो यानी कि भूनना जिसे बोलते हैं, वह खुली आग में जिसे किसी बर्तन में रख के उबालते हैं। Some example of roasted food item are brinjal है, आपके चिकन है, फिश है और पोटैटो जो हैं आप उन्हें भून कर खा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा, इसमें कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं आपको, आपको क्या करना है इसमें फील करना है कि example of the food cooked by following method, मतलब कि इसमें आपको एग्जाम्पल देने हैं कि स्टीमिंग जो है, जैसे भाप द्वारा जो है कौन कौन से भोजन होते हैं जिन्हें हम पकाते हैं। One is done for you, आपको एक एग्जाम्पल जो है दिया हुआ है और बाकी आपको देने हैं। तो आप इसमें ढोकला स्टीमिंग में क्या क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं इसमें पीस भी आ सकता है और इडली भी लिख सकते हैं, इडली और पीस, जिसे हम क्या करते हैं उबाल कर बनाते हैं, सॉरी भाप के द्वारा बनाते हैं, मतलब कि वो, वो करते हैं स्टीम करके बनाते हैं। सेकंड है बॉइलिंग, इसमें आपको क्या बताया था मैंने, जो उबाल कर बनाया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, बॉइलिंग बोलते हैं। इसमें आपको एक एग्जांपल दिया हुआ है राइस, तो आप इसमें क्या लिख सकते हैं, दाल भी लिख सकते हैं और, और क्या क्या उबालते हैं, पोटैटोज जो होते हैं उन्हें भी हम उबालते हैं। नेक्स्ट है फ्राइंग, यानी कि जो फ्राई करके जो बनाए जाते हैं उसे आप उसमें जैसे कि पूरी है, समोसा है और, और क्या जलेबी है, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, समोसा एंड जलेबी। नेक्स्ट है फोर्थ रोस्टिंग, यानी कि भूनकर जो बनाए जाते हैं, चिकन है और पोटैटो है, ब्रिंजल है, ये सब भी आपके भूनकर बनाए जाते हैं। इसमें हम पोटैटो और ब्रिंजल राइट करेंगे। नेक्स्ट है आपका फिफ्थ जो है बेकिंग। बेकिंग में आपके ब्रेड भी आते हैं, केक भी आता है, बंस भी आते हैं, बिस्किट भी आते हैं। तो हम इसमें टू एग्जाम्पल लिख देंगे, cake and biscuit. Okay dear students, next है हमारा वेसल्स यूज्ड फॉर कुकिंग, मतलब वो बर्तन जो कुकिंग के लिए यूज़ किए जाते हैं उनके लिए, उनके बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे। क्या है आपका फर्स्ट, देखिए वेसल यूज्ड फॉर कुकिंग के लिए में different type of vessels and utensils are used for cooking food. क्या अलग अलग प्रकार के जो बर्तन होते हैं वो हम भोजन बनाने में उपयोग करते हैं। The vessels in which we cook our food are made of steel, मतलब वो बर्तन किस किस के बने होते हैं, एल्यूमिनियम, कॉपर और ब्रेस आदि के बने होते हैं। Different vessels use in cooking are frying pan, कुछ मतलब बर्तन जो होते हैं कैसे भोजन बनाने के लिए जिन्हें आप यूज़ करते हैं, फ्राइंग पैन होते हैं, कढ़ाई है, प्रेशर कुकर है, ये सब भी आपके कुकिंग में यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट है a stove is necessary for cooking food. एक स्टोव का भी यूज़ किया जाता है क्या, खाना पकाने के लिए। We use different type of fuels in different type of stove, यानी कि हम अलग अलग ईंधनों के लिए अलग अलग प्रकार के स्टोव का यूज़ करते हैं। Different type of stove as well as the fuels use in them are listed below. मतलब आपको यहाँ पर एक लिस्ट दी गई है इन चूल्हों की, मतलब कि जिन पर हम खाना बनाते हैं। फर्स्ट जो है आपका क्या है, चूल्हा जो बनाया गया है उसमें हम क्या, किसका यूज़ करते हैं, वुड और काउ डंग केक्स, यानी कि आप किसका जो उपले बनाते हैं और लकड़ी का यूज़ करके क्या करते हैं, चूल्हे का उपयोग करते हैं। अंगीठी में किसका जलाया जाता है, कोयले को। जो केरोसिन स्टोव जो होता है उसमें हम केरोसिन को मतलब डालते हैं उसमें और उसे जलाते हैं। एलपीजी स्टोव जो होता है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस जिसे बोलते हैं, उसमें हम एलपीजी गैस भराई जाती है और उससे हम अपना जो स्टोव है उसे चलाते हैं। फिफ्थ है सोलर कुकर। सोलर कुकर क्या होता है हमारा, जो हमारा सन जो होता है उसकी एनर्जी से हमारे जो कुकर चलते हैं उन्हें हम सोलर कुकर बोलते हैं। जैसे धूप में आप रख देते हैं वो चार्ज होता है, उससे वो हम भोजन बनाते हैं। सिक्स है माइक्रोवेव ओवन। माइक्रोवेव ओवन जो होता है एंड हॉट प्लेट जो इलेक्ट्रिसिटी से चलते हैं, जो बिजली के द्वारा चलाए जाने वाले जो होते हैं वो हमारे microwave oven and hot plate के अंतर्गत हॉट प्लेट्स होते हैं। अब आपका जो ये चैप्टर जो है कंप्लीट हो चुका है। इसमें आपको कुछ दिया हुआ है टाइम टू आंसर में क्या करना है आपको, ये जो आपको बर्तन की जो वो दी हुई है उनको आपको क्या करना है कि क्या है, इनको पहचान करके बताना है कि ये किस चीज़ की फ़ोटो बनी हुई है। एक let us do आपको एक और वर्क दिया गया है कि as your grandparents about the type of cooking vessels their mother used for cooking, how were these vessel different from the vessel used by your mother, write it down in your notebook. अपनी नोटबुक में क्या लिखना है, आस्क योर ग्रैंड पेरेंट्स, अपने ग्रैंड पेरेंट्स से पूछना है कि वो किस टाइप के बर्तन यूज़ करते हैं, और अपनी मदर से भी पूछना है आपको कि वो किस प्रकार की मतलब कुकिंग के लिए कौन से बर्तन यूज़ करते थे। तो आप उनको बताना है कि वो कैसे डिफरेंट है एक दूसरे से यूज बाय your mother, यानी कि आपकी मदर के द्वारा जो प्रयोग किए जाने जो वाले जो बर्तन हैं वो उनसे कैसे डिफरेंट हैं, वो आपको उसमें राइट करना है। अब आपको जो ये पिक्चर्स दी हुई हैं इनके आपको क्या करने हैं, नेम राइट करने हैं, ठीक है। अब आप देख सकते हैं इसमें क्या-क्या दिए हुए हैं, फ्राइंग पैन है और कढ़ाई है, कुकर है, ये सब आपको उसमें राइट करना है। ये चैप्टर जो है आज आपका, इसकी जो रीडिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। कल हम इसकी क्या करेंगे, बुक एक्सरसाइज करेंगे। Okay dear students, thanks.